हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने old time classes Saharanpur channel पर। स्टूडेंट्स, मैं संजीव तोमर एक बार फिर आपके लिए integration 11 की ये क्लास है, इसकी एक क्लास लेकर आया हूँ और आशा करता हूँ आज की क्लास बहुत मज़ेदार होगी और आपको जल्दी ही समझ भी आ जाएगी। तो ठीक है दोस्तों, इसी के साथ कल क्लास शुरू करते हैं और तैयार हो जाइए। बेसिकली ये आज मल्टीप्लिकेशन वाली क्लास है क्योंकि स्टूडेंट की कुछ की राय थी कि इसमें और क्वेश्चन होने चाहिए। वैसे तो हमने इस पर एक क्लास बना चुके हैं पहले, पर फिर भी एक क्वेश्चन आज भी हम कुछ कोशिश करते हैं मल्टीप्लिकेशन के फॉर्मूले। चलिए स्टूडेंट्स, अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही साथ दोस्तों बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए, ठीक है ना। ओके, शुरू करते हैं। तो जो पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, हमारा पहला क्वेश्चन रहेगा, आज स्टार्टिंग में देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन कैसा रहेगा आपका। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है, जस्ट वेट दोस्तों, ये फर्स्ट क्वेश्चन जो रहेगा आपका वो रहेगा जैसे यहाँ पर integration tan inverse x and d x. अब यहाँ पर मिला तो अब आपको पता है इसे तो आप वैसे तो सोल्व नहीं कर सकते, तो इसके साइड में आपको एक लेट करना होगा, ठीक है ना। तो फर्स्ट है, इसे फर्स्ट मानना है, इसे second. First as it is यानी one as it sorry tan inverse जो है एज इट इज, और उसका integration हो जाएगा x and minus integration differentiation of, इसका डिफ्रेंशिएशन होगा one plus x square and integration x and d x. यहाँ तक तो ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर हुआ एक्स टेन इनवर्स एक्स तो एज इट इज, और यहाँ पर हमने बस एक काम किया, दो से मल्टीप्लाई और दो से गुणा यहाँ पर वन प्लस के एक्स स्क्वायर ये किया डी एक्स। तो यहाँ इसका डिफ्रेंशिएशन ऊपर है, तो अगर लेट करना चाहो तो कर सकते हो अभी आप। कैसे लेट करोगे, यहाँ पर लेट करोगे, लेट क्या करना है आपको, x equal to tan is tan x, तो यहाँ पर मिल जाएगा d x equal to sec square और टू एक्स, एक्स स्क्वायर ही लेट कर लिया हमने। क्या कर लिया, चलिए छोड़िए, पूरा कंप्लीट ही लेट कर लेते हैं तो थोड़ा सा बेनिफिट हो जाएगा हमारा, ठीक है ना। यहाँ पर हमने वन प्लस एक्स स्क्वायर पूरा लेट कर लिया टी के इक्वल, तो two x d x equal to क्या मिल जाएगा डी टी। ये थोड़ा आसान रह जाएगा दोस्तों। तो अगर ये मिला तो यहाँ पे ये वैल्यू तो बनी इसकी डी एक्स की और ये बचा डी टी। तो नेक्स्ट पेज पर चलते हैं।
तो हुआ था क्या, हमारे पास था अभी एक्स टेन इनवर्स एक्स और यहाँ पर बना अब आपका वन अपॉइंट टू तो ऑलरेडी है डी टी बटे टी। तो x tan inverse x as it is, तो यहाँ पर रहा ये कितना रहा दोस्तों, यहाँ पर रहा one by two log t. तो लॉग टी अगर मिला तो सी आप ऐड कर दोगे एक्स टेन इनवर्स एक्स, इसके बाद वन बाई टू और लॉग एज इट इज, इसकी वैल्यू क्या लेट की थी आपने one plus x square and plus c, ये आपका आंसर बना। ठीक है ना दोस्तों, ये पहला क्वेश्चन था। एक और इसी तरह का क्वेश्चन देखते हैं और समझते हैं बात को। पहला क्वेश्चन, अब ये सेकंड क्वेश्चन है, इसे थोड़ा ध्यान से देखिए। तो ये होगा integration x tan inverse x and d x, ठीक है ना, x tan inverse x d x. तो यहाँ के बाद करना क्या है आपको, यहाँ पर मिला वही फर्स्ट, ये second, first as it is tan inverse जो है एज इट इज रहेगा आपका, है ना, और यहाँ पर इसका रहा x square by two and minus integration, यहाँ पर क्या मिला आपका one upon one plus x square तो एज इट इज, और यहाँ पर कितना रहा x square by two and d x. तो थोड़ा सा और आपको पार्शियली फ्रैक्शन देखना होगा, x by two tan inverse ये तो एज इट इज है, माइनस के वन अपॉन टू भी एज इट इज। अब यहाँ पे से थोड़ा सा चेंज कर ले, one minus one upon one plus x square कर दिया ऐसे, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर होगा वन का तो एक्स इसका टेन इनवर्स एक्स हो जाएगा। नेक्स्ट पेज पर चलते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है आपको मिला x square by two tan inverse x and यहाँ पर रहा वन बाई टू तो एज इट इज था, इसका एक्स था, ये था टेन इनवर्स एक्स, ठीक है ना। यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं। तो बस इसके अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए x square by two tan inverse, चाहे तो आप यहीं पर भी छोड़ सकते हो क्योंकि दोस्तों अगर देख लिया जाए तो आपने integration इसका कर दिया। तो यहाँ पे कितना रहा, यहाँ पर रहा आपका माइनस माइनस प्लस और tan inverse x by two and plus c, तो ये आपका आंसर रहा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है ना। तो चाहे तो आप कॉमन लेना चाहो कॉमन भी ले सकते हो इसमें से ये। तो नेक्स्ट पर चलते हैं दोस्तों। एक क्वेश्चन हुआ आपका, अब क्वेश्चन है हमारा तीन नंबर का, तीसरा क्वेश्चन है। तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड दिखने में होगा बट आपको ध्यान में रखना, ध्यान में क्या रखना आपको, ये है x plus under root x square plus a square और यहाँ पर रहा डी एक्स। तो ठीक है, यहाँ पर, यहाँ पर भी वन लेट कीजिए और ये पूरा फर्स्ट है, फर्स्ट एज इट इज मतलब कि ऐसे ही रखिए।
एक्स प्लस के root x square plus a square integration करना होगा आपको, इसका एक्स मिला एंड integration डिफ्रेंशिएशन करना होगा। तो लॉग का क्या होगा, वन अपॉन कितना रह जाएगा, ध्यान दीजिए, one upon as it is रहेगा, यानी कहने का मतलब ये है x square plus a square, ठीक है ना। अब इसका जब करोगे साइड में ये बहुत ही रहेगा, एक्स का तो होगा दोस्तों वन, और इसका जब करोगे one by two, two x by under root, और यहाँ पर रहेगा x square plus a square और ये टू, और यहाँ पर एक्स साइड में चलेगा दोस्तों क्योंकि उसका integration भी तो करना है एक का, तो यहाँ तक तो कोई समस्या नहीं होगी। इस दो से दो भी कैंसिल कर दोगे आप, आप <clears throat> ये वैल्यू वहाँ पर पहुँची, ये बटे में पहुँच गई, तो मिला क्या आपको, इसे तो एज इट इज़ रख दीजिए। ये एक काम करते हैं थोड़ी देर के लिए बस, इसके लिए तो बस ये साइन ले लिया हमने ओनली। तो यहाँ पर अब मिला क्या आपको, देखो <clears throat> मैं सिंपली मॉडिफाई सिंप्लीफाई कर देता हूँ थोड़ा सा, <coughs> सॉरी दोस्तों। यहाँ पर है x plus under root x square plus a square, और यहाँ पर मिला आपको <clears throat> x square plus a square तो एज इट इज, इसके बाद एक्स मिला और अपॉन में under root a square plus x square था ही आपका, और साइड में एक एक्स और बचा हुआ उसे मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ और यहाँ पर लिख देंगे डी एक्स। इस पूरी वैल्यू से ये पूरी वैल्यू कैंसिल हो जाएगी। अब बचा आपके पास ये, ठीक है ना। चलते हैं नेक्स्ट पर। तो यहाँ पर ये जो एज इट इज वाली वैल्यू तो वो तो नॉर्मल साइन के साथ यूज करा, फिर वही one by two and two x आपने लिखा था। यहाँ पर क्या था बटे में x square plus a square, ठीक है ना, यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। अब इसके बाद इसे लेट कर लोगे तो आप, तो ये सारा उसका डिफ्रेंशिएशन रह जाएगा। इसे अगर लेट करते हो तो ये सारा कैलकुलेट करना होगा। अब आपको इसे कैसे कैलकुलेट करेंगे तो इसका आंसर मिल जाएगा। देखो सीख तो आप चुके ही हो, एक्स लॉग यहाँ पे कितना हुआ x plus under root x square plus a square, ठीक है ना। और यहाँ पर बचा अब आपके पास, यहाँ पर बचा वन बाई टू, इसका integration हमने कर दिया दोस्तों। यहाँ पर ये क्या मिला टू, सॉरी ये है टू आपका टू, और अंडर रूट ये मिला आपको x square plus a square, one plus c जोड़ दोगे आप, यहाँ से टू से टू कैंसिल, बस आपका आंसर भी मिला।
ये रहा दोस्तों आपका answer root x square plus a square, ठीक है ना। तो ये तीन क्वेश्चन हुए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहेगा, देखिए ध्यान से क्या रहेगा। फोर्थ क्वेश्चन है ये। फोर्थ क्वेश्चन में एक मिनट दोस्तों, जस्ट वेट। यहाँ पर रहा integration x d x upon one plus के कोस एक्स। तो यहाँ पर बचा क्या आपको, बस थोड़ा सा अगर आसानी से करनी तो बस इसी की मल्टीप्लाई कर दो, इसी से डिवाइड कर दो, थोड़ा बेनिफिट हो जाएगा दोस्तों, इजीली क्वेश्चन हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या कर दिया हमने, वन माइनस कोस एक्स से तो मल्टीप्लाई कर दिया और वन माइनस के कोस एक्स से डिवाइड कर दिया। तो यहाँ तक अगर कोई समस्या है तो बताइए दोस्तों, ठीक है ना। यहाँ तक अब उसके अंदर मल्टीप्लाई करने के बाद यहाँ पर बचा क्या आपके पास, यहाँ पर बचा x x cos x and ये बचा डी एक्स, ठीक है ना। और यहाँ पर क्या बचा, ये साइन स्क्वायर हो गया दोस्तों, एक बार ऐड किया था, और दोनों वैल्यू एक दूसरे के अपॉन में अलग अलग से हमने लिख दी। तो कैसे लिखोगे आप, यहाँ पर बचा एक्स बटे sine square x d x and minus के यहाँ पर एक्स कोस एक्स बटे कितना हुआ sine square x d x, ठीक है ना। यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब देखिए तो, तो नेक्स्ट पर करते क्या है, अब आपका ये बना हमारे पास क्या बना, ये बना integration x cosec square x, ठीक है ना, डी एक्स और माइनस के integration यहाँ पर बना x cot x and cosec x, ठीक है। ये बना दोस्तों। इसमें एक को तो रोक लीजिए और एक को चलते रहने दीजिए, जिसकी वजह से आपको बेनिफिट होगा, ये ध्यान दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं, है ना। यहाँ पर अगर देख लिया जाए तो ये एक्स एज इट इज और इसका क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर होगा माइनस के कोट एक्स, है ना। इसे फर्स्ट था, ये सेकंड था यहाँ पर। अब माइनस में integration, अब एक्स का तो वन हुआ और यहाँ पर फिर माइनस के कोट एक्स, ठीक है। यहाँ तक तो चलिए ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पर भी इसी तरह से क्वेश्चन कर लेते हैं सोल्व। इसमें अगर लगा दे तो चलो लगा ही देते हैं दोस्तों, क्योंकि बेनिफिट कुछ दिख नहीं रहा। यहाँ पे क्या किया, अगले वाले में लगाया आपने माइनस और ब्रैकेट लिया एक्स, तो इसका हो गया माइनस कोसेक एक्स, क्या रहा माइनस कोसेक एक्स, एंड फिर दोबारा करोगे तो माइनस में रहेगा एंड माइनस में कोसेक एक्स आपका बचा और डी एक्स। ये हुआ दोस्तों कंप्लीट। तो यहाँ पर अगर देख लिया जाए तो यहाँ पर क्या मिला आपको, यहाँ पर मिला है हमें माइनस एक्स कोट एक्स, है ना, और यहाँ पर प्लस के लोग क्या मिला, यहाँ पर लोग साइन एक्स और इसी के बाद ये क्या बचा, एक्स आपका कोसक एक्स, ठीक है ना, एक्स कोसक एक्स तो यहाँ पे। उसके बाद आपको मिला क्या माइनस में log tan x by two, तो ये आपका फुल एंड फाइनल आंसर रहा, ठीक है ना दोस्तों। तो ये क्वेश्चन भी आपको इजीली समझ आया होगा। तो आज दोस्तों नेक्स्ट पर चलते हैं, ये आज का लास्ट क्वेश्चन होगा। बस आज की क्लास में हम पांच ही क्वेश्चन करने वाले हैं दोस्तों, तो ध्यान दीजिए ये, लेकिन अच्छे क्वेश्चन हैं सभी। इन क्वेश्चनों की बार बार आपको प्रैक्टिस करनी है और कल हम नेक्स्ट टॉपिक चलेंगे। तो integration करना आपको cosec inverse one upon x and d x का, ठीक है। तो आप इसे अगर थोड़ा सा मॉडिफाई कर लो तो आप इसे सिर्फ ये भी लिख सकते हो sec inverse x and d x, ठीक है। तो वही आपने यहाँ पर वन लेट किया इसके साथ में, और ये तो फर्स्ट है और वो सेकंड है। इसका integration एक्स हुआ और ये sec inverse x as it is minus integration differentiation करोगे तो इसका डिफ्रेंशिएशन होगा upon x under root x square minus one, उसका हुआ एक्स एंड डी एक्स। एक एक्स से एक एक्स कैंसिल हुआ, ठीक है ना, ये मिला और यहाँ पर मिला x sec inverse x and, ठीक है ना, और यहाँ पर क्या बचा integration one upon under root x square minus one d x. तो यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है ना दोस्तों। अब यहाँ पे जब कोई प्रॉब्लम नहीं है तो इसका डायरेक्ट होता है ना, क्या होता है direct x sec inverse x, इसका क्या होगा आपका, यहाँ पर होता था लॉग क्या होता था x plus root x square minus one, इसे अगर वन का स्क्वायर कर लो तब होगा दोस्तों, और सी आप ऐड कर दोगे तो ये क्वेश्चन भी हुआ दोस्तों। तो कल हम कुछ और क्वेश्चन करेंगे दोस्तों, अगर आपको ठीक है ना इच्छा हुआ तो उसके बाद हम चलेंगे नेक्स्ट टाइप की तरफ, ठीक है ना। कुछ फॉर्म होंगी आई लेट करने वाली, तो आई लेट वाली करने वाली उनके लिए भी हम काम करेंगे। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ आज की क्लास हम इतनी ही रखते हैं और उम्मीद करता हूँ आज के पांच क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही कारगर सिद्ध होंगे, ठीक है। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी निरंतर जारी रखिए, ठीक है दोस्तों। Thanks for watching.